दोस्तों, घर में तुलसी होना हिंदू धर्म में सर्वश्रेष्ठ माना गया है। सभी देवी देवताओं की कृपा हमेशा ऐसे घर पर बनी रहती है जहां पर तुलसी का पौधा होता है। गरुड़ पुराण में तुलसी माता का उल्लेख विस्तार से बताया गया है। हिंदू धर्म में वो घर क्या जिस घर में तुलसी का पौधा ना हो। नियमित तुलसी के दर्शन करने से भी व्यक्ति को बड़ी से बड़ी कामयाबी प्राप्त हो जाती है। तुलसी का पत्ता खाने के कई हजार गुना व्यक्ति पर सकारात्मकता का संचार होता है। तुलसी माता ने ऐसा वरदान दिया था कि जो व्यक्ति अपने घर श्रद्धापूर्वक मेरी आराधना करेगा वह कभी दुखी नहीं रहेगा और घर में बुरी शक्ति का साया कभी वास नहीं कर पाएगा। लेकिन ऐसी तुलसी कभी मत लगाना, पूरा घर उल्टा हो जाता है, माता तुलसी क्रोधित हो जाती हैं। दोस्तों, चलिए जानते हैं कैसी तुलसी नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, कभी भी गंदी मिट्टी में तुलसी का पौधा मत लगाना, इससे नकारात्मक ऊर्जा का साया प्रवेश करता है और माता तुलसी नाराज हो जाती हैं। घर में सूखी तुलसी नहीं रखी जाती, इससे अकाल मृत्यु का खतरा बना रहता है। घर की सुख समृद्धि सब खत्म हो जाती है। घर में सूखी तुलसी होने से माता लक्ष्मी कभी वास नहीं करती, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर आपकी तुलसी सूख गई है तो इससे यह पता चलता है कि आने वाले समय में आपका बहुत बुरा समय आ सकता है। शास्त्रों में बताया जाता है कि सूखी तुलसी घर में लगाने पर मां तुलसी का अपमान माना गया है। ऐसे घर में हमेशा हमेशा के लिए तुलसी माता क्रोधित रहती हैं। दोस्तों, मासिक धर्म में किसी भी पौधे में पानी नहीं डालना चाहिए, खासकर तुलसी के पौधे में तो भूलकर भी नहीं डालना चाहिए। ऐसा करने से तुलसी का पौधा सूख सकता है और घर की सुख शांति सब भंग हो सकती है। तुलसी के पौधे में नियमित साफ सफाई करनी चाहिए। सूखे हुए पत्ते को इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए। तुलसी के पौधे में केमिकल नहीं डालना चाहिए। दोस्तों, तुलसी के पौधे में जल देते समय पैरों में चप्पल नहीं होना चाहिए और वो जल आपके पैरों में नहीं गिरना चाहिए। इससे धन हानि का खतरा बना रहता है और व्यक्ति को पाप लगता है। तुलसी माता के नियमित दर्शन करने से व्यक्ति को स्वर्ग की प्राप्ति होती है और सकारात्मकता का संचार पूरे घर परिवार पर बना रहता है। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार किसी भी पत्ते को नाखून से नहीं तोड़ना चाहिए, खासकर तुलसी के पौधे को नाखून से तोड़ने पर व्यक्ति को बीमारी लगती है, उल्टा घर में बीमारियां प्रवेश करती हैं। दोस्तों, तुलसी का पौधा हमेशा घर के बीचों बीच लगाना चाहिए, बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना गया है। तुलसी का पौधा घर में लाने से पहले हमेशा याद रहे।
बुरे भाव से घर में नहीं लगाना चाहिए, अर्थात लालच में नहीं लगाना चाहिए, इससे माता लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। दोस्तों, अगर आपके घर में एक से ज्यादा तुलसी के पौधे निकल आए तो आप अपने पड़ोसियों में किसी को दे सकते हैं या उन पौधों को निकालकर मिट्टी में दबा दें या गंगा में विसर्जित कर सकते हैं। शास्त्रों में कहा जाता है कि एक से ज्यादा घर में जब तुलसी निकल आती हैं तो बहुत ही शुभ माना गया है। यह साक्षात माता लक्ष्मी के आने के संकेत माने जाते हैं। देवी लक्ष्मी आपसे बहुत खुश हैं। दोस्तों, तुलसी के आसपास कपड़े आदि नहीं सुखाना चाहिए, जूते चप्पल लेकर नहीं जाना चाहिए। मासिक धर्म महिलाओं को तुलसी से दूर रहना चाहिए। आपने अगर धूम्रपान या मदिरा पिया है तो तुलसी के आसपास भूल कर भी मत जाना। ऐसे में अगर आपने शारीरिक संबंध बनाए हैं तो तुलसी के आसपास कभी ना जाएं। इससे तुलसी का पौधा अपवित्र हो जाता है और घर में भयंकर गरीबी वास करती है। तुलसी में कभी शिवलिंग को नहीं रखना चाहिए, इससे घर में उल्टा विनाश होता है। नियमित तुलसी में दीपक जलाने से कई करोड़ों पुण्य व्यक्ति को प्राप्त हो जाते हैं और व्यक्ति स्वर्ग की ओर जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।